Hello everyone, good evening guys, happy evening. सभी का इवनिंग बेहतरीन जाए। आपके पार्टनर की एनर्जी, सिचुएशन क्या है, उनका फील क्या कर रहे हैं आज शाम को आपको लेकर, क्या है उनकी फीलिंग्स, थॉट्स, ये चेक करेंगे। ऑल साइंस रीडिंग है, कलेक्टिव टाइमलेस है। तो चलिए बिना देरी किए रीडिंग स्टार्ट करते हैं आप सभी के लिए, ठीक है। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। तो चलिए फोकस अपने पर्सन पर बनाकर रखिए, सोचिए उनके बारे में, यूनिवर्स से प्रे करें कि वो आपको इस रीडिंग के थ्रू सही गाइडेंस दें। क्या है आपके पार्टनर की एनर्जी, क्या है उनका सिचुएशन, क्या फील कर रहे हैं आपको लेकर, आपके पार्टनर की फीलिंग्स आज शाम को क्या है, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। कुछ लोग के लिए ऐसा हो सकता है कि आपके पर्सन का ट्रांसफ़र हुआ है, प्रमोशन हुआ, ये भी हो सकता है। कहीं एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट हो रहे हैं, ट्रांसफ़र हो रहे हैं, ऐसा हो सकता है, ठीक है। कुछ लोग के लिए मुझे ऐसा लग रहा है ट्रैवलिंग कर रहे हैं वो, ट्रांसफ़र मुझे ऐसा फील हो रहा है यहाँ पर आपके पर्सन का प्रमोशन या ट्रांसफ़र हुआ है, ये चांसेस है, ठीक है। आपके पर्सन को कहीं जाना पड़ रहा है अपनों को छोड़कर, यानी कि अपने होम टाउन से दूर जाना पड़ रहा है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। या अपने होम टाउन जा रहे हैं, हो सकता है कि काम की वजह से आपके पर्सन अपने घर से दूर थे, या इनका काम, इनका वर्क कुछ ऐसा था कि इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ पड़ता है। तो मुझे ट्रैवलिंग दिखाई दिया है। और कुछ लोग लिए आपके पर्सन मुझे कहीं दूर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, दूर शिफ्ट हो रहे हैं। तो अब कार्ड से चेक कर लेते हैं क्या है आपके पार्टनर की एनर्जी, सिचुएशन क्या है उनका, आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं। <clears throat> एरिस, लियो, सेजिटेरियस, इनका ही आपका साइन हो सकता है। और यहाँ पर है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। ओके, तो आपके पर्सन मुझे ओवर बर्डन दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी बर्डन है राइट now. I am sorry. आपके पर्सन ना मुझे ऐसा लग रहा है कि राइट now इस पर्सन को आपसे इनकी फीलिंग्स, इनका सिचुएशन, अपना हाल आपको बताने की ज़रूरत है, क्योंकि बातचीत नहीं हो रही आप दोनों के बीच, एक्सप्रेसिव नहीं हो रहे हो दोनों, यही मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर रही है, ठीक है। आपके पर्सन मुझे अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिम्मेदारियां काफ़ी ज़्यादा है अभी इस वक्त इस पर्सन पर, ठीक है। वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा हो रखा है, जिम्मेदारियां देख पा रही हूँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी के बीच ये पर्सन मुझे फंसे हुए नहीं कहना चाहिए, पर जिम्मेदारियां काफ़ी ज़्यादा है राइट now इस पर्सन पर, ठीक है। तो ओवर बर्डन दिखाई दे रहा है मुझे, ये ऐसा फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि बड़ी मुश्किल से इनकी लाइफ चल रही है, बड़ी मुश्किल से ये पर्सन अपनी जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं अकेले। बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है इस पर्सन के लिए अपनी जिम्मेदारियों को निभाना, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना, आगे लाइफ को कंटिन्यू कर पाना इन जिम्मेदारियों के साथ, ठीक है।
और जिम्मेदारियां ही वजह हो सकता है, रीज़न हो सकता है इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी ही कि ये पर्सन आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं, ओके, या आपके लिए इस पर्सन के पास टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं, ऐसा हो सकता है। तो आपको ऐसा लगता है कि ये तो मुझे इग्नोर कर रहा है या इग्नोर कर रही है, पता नहीं ऐसा क्या काम है इसको कि मुझे टाइम देता ही नहीं है, देती ही नहीं है, इतना भी ज़्यादा कहाँ ये बिजी रहते हैं, ठीक है। तो डाउट मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर, शक देख पा रही हूँ, ओके। यस, इस पर्सन को ना अपने सिचुएशन को आपसे शेयर करने की ज़रूरत है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ बातें हैं जो कि इस पर्सन को शेयर करने की ज़रूरत है, आपको बताने की ज़रूरत है, ओके। और अगर आप दोनों के बीच दूरियां हैं, जैसे कि टेन ऑफ स्वॉर्ड्स के कार्ड को मुझे देखकर यही लग रहा है कि कुछ लोग ऐसा हो सकता है कि आपके एक्स है या आपके रिश्ते का एंड हो गया है, पेनफुल ब्रेकअप हुआ है आप दोनों का, ओके। आपकी तरफ से अब इस रिश्ते का एंड हो, हो गया ऐसा हो सकता है, या आप इस पर्सन को नहीं चाहते। अगर ये पर्सन आपको बर्डन की तरह लेते हैं, जिम्मेदारियों की वजह से सिर्फ आपको चाहते हैं कि आप इनकी जिम्मेदारी हो, अगर इस तरह से आपको देखते हैं कि आप इनके हस्बैंड वाइफ हो, आपकी जिम्मेदारी है, आप इनके बेबी के फादर या मदर हो, बस ये पर्सन आपको अगर जिम्मेदारी के तौर पर देखते हैं तो I think ये पर्सन आपको नहीं चाहिए, ठीक है। ये आप चाहते हो कि आए तो सही से ये पर्सन आपके साथ रहे तो सही से रहे, आपको टाइम दे, आपके लिए एक सही लाइफ पार्टनर साबित हो, ठीक है, न कि आपको कोई बर्डन चाहिए किसी तरह का, ठीक है। आप चाहते हो कि ये पर्सन आपके साथ खुशी खुशी रह कर रहे तो ठीक है, आपको ऐसा फील आप नहीं करना चाहते कि ये पर्सन आपको ऐसा फील कराए कि आप इनके लिए एक बर्डन बन गए हो या आपका रिलेशनशिप, ओके। मुझे ऐसा लग रहा है ना, अगर आप दोनों का ब्रेकअप हुआ है, सेपरेशन में हो, तो रियल में इस पर्सन के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है अपने लाइफ को कंटिन्यू करना आपके बिना, ठीक है। क्योंकि खुश तो मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं, नहीं मैं कुछ ऐसा देख पा रही हूँ कि ये पर्सन किसी और के साथ हैं, मौज मस्ती कर रहे हैं, किसी और के साथ फ्लर्ट कर रहे हैं, मैं ऐसा कुछ नहीं देख पा रही हूँ। हाँ, अपने ज़िम्मेदारियों को निभा रहे हैं, काफ़ी अच्छे से निभा निभा रहे हैं, बट बहुत मुश्किल हो गया इस पर्सन के लिए आगे बढ़ना, ठीक है, आपके बिना। क्योंकि इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप इनको नहीं समझ रहे हो, इन पर इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारियां हैं और आपको बहुत चाहते हैं ये, ठीक है, आपसे प्यार बहुत करते हैं, बट इनको ऐसा लगता है कि आप ना इनको नहीं समझ पा रहे हो, आप इनके ज़िम्मेदारियों को नहीं देख पा रहे हो, जो ये पर्सन कितना, इनका फोकस सिर्फ इनके ज़िम्मेदारियों पर है, रिस्पॉन्सिबिलिटी पर है, और आपको शायद ट्रस्ट इशू है या आप इन पर भरोसा नहीं कर पा रहे हो। आप दोनों के बीच किसी तरह का गलत फहमियाँ हो सकता है। आपकी पर्सन को तो यही लगता है कि आप इनको नहीं समझ पा रहे हो राइट now, ठीक है। और ये पर्सन है कि आपको समझाना ही छोड़ दिया इन्होंने, ऐसा हो सकता है, ठीक है, जो कि मुझे दिखाई दे रहा है। यानी कि ना ये पर्सन ऐसा नहीं कि आपको समझाना नहीं चाहते, आपको जस्टिफाई नहीं करना चाहते, करना चाहते हैं, बट I think इस पर्सन को ना वक्त ही नहीं मिल पा रहा इस सिचुएशन में मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। एक दो दिन से, हफ्ता भर या दस दिन से I think इस पर्सन को ना वक्त नहीं मिल पा रहा है कि आपसे बात कर सके, सही से बात कर सके और अपनी सिचुएशन खुद के बारे में बता सके। I think इस पर्सन के पास इतना वक्त नहीं निकल पा रहे हैं। निकालना चाहते हैं आपके लिए, बातचीत करना चाहते हैं, ठीक है, बट सिचुएशन ही इनका कुछ ऐसा हो गया है जो कि मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। इनकी, इस पर्सन की ट्रू फीलिंग्स क्या है आपके लिए, इनके रियल ट्रू फीलिंग्स क्या है आपके लिए, जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो, इनके रियल ट्रू फीलिंग्स क्या है आपके लिए, इनकी सच्ची भावनाएं क्या है आपके लिए, जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो। Seven of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, high priestess, okay. अभी ये पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं आपको लेकर, ठीक है। डेफिनेटली आपके साथ इस पर्सन का इमोशंस जुड़ा हुआ है, बट ये पर्सन का माइंड मुझे स्टेबल नहीं दिखाई दे रहा है, नहीं आपके रिलेशनशिप में मुझे स्टेबिलिटी दिखाई दे रहा है, बट आपके पर्सन स्टेबिलिटी लाते हुए ज़रूर मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अभी इस वक्त कंफ्यूज हैं, इसलिए ये वक्त चाह रहे हैं, वक्त ले रहे हैं, ऐसा हो सकता है, ठीक है। डिले कर रहे हैं, डिले इसलिए हो रही है, ठीक है। टाइम ज़्यादा आपके पास आने के लिए इस पर्सन को इसलिए ज़्यादा वक्त लग रहा है, डिले इसलिए हो रही है क्योंकि ये पर्सन कंफ्यूज है, इनको समझ नहीं आ रही है कि आपकी और इस पर्सन का नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको कहा कि इनके पास बर्डन काफ़ी ज़्यादा है, इनके लाइफ में इन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, तो सबसे पहले ये पर्सन वहाँ पर सही करना चाहते हैं चीज़ों को, ठीक है। अपने लाइफ में जो कुछ भी जो उलझा हुआ है ना उसको सुलझाना चाहते हैं, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को पहले सही से निभाना चाहते हैं। जैसे कि अगर ये पर्सन अपने घर में बड़े हैं, जिम्मेदारियाँ इन पर काफ़ी ज़्यादा है, इनकी बहनें हैं, तो सबसे पहले उनकी शादी, ये मैं ऐसा कुछ, मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। उसके बाद आपके बारे में, आपके रिश्ते के बारे में सोचना चाहते हैं और डेफिनेटली सिर्फ आप ही हो इस पर्सन के माइंड में, ओके, सिर्फ आप ही हो इनके माइंड में, इनके दिल में, इनका इमोशंस मुझे आपके साथ ही जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। बट वही है कि पहले मुझे अपनी जिम्मेदारियों को निभाना है, मुझ पर इतना ज़्यादा जिम्मेदारियां हैं, ठीक है। एज अ सन या डॉटर जो मेरी जिम्मेदारियां हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे फैमिली के प्रति, मुझे वो पहले निभाना है। इस तरह का आपके पार्टनर की एनर्जी है, ओके। और आपके लिए फीलिंग्स, मुझे ऐसा लग रहा है ना इस पर्सन ने एक्सप्रेस करना छोड़ दिया है, ठीक है, या इस पर्सन को आपके साइड से काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न मिल रहा है, ठीक है। इनको पता नहीं चल पा रहा है कि आपके मन में क्या है, आप क्या चाहते हो, फीलिंग्स क्या है, आप क्या सोचते हो इनके बारे में, ये जानना चाहते हैं। नेक्स्ट स्टेप लेने से पहले ये पर्सन जानना चाहते हैं, आपसे बातचीत करने से पहले, आपकी लाइफ में आने से पहले, या डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन फ्यूचर में आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, भले डिले कर रहे हैं, ठीक है, बट आपका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये पर्सन ना इतनी सारे अपने जिम्मेदारियों में ये पर्सन आपको भी प्रायोरिटी देते हैं, ठीक है। भले ही राइट now ये पर्सन आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं या आप इनकी प्रायोरिटी हो, ये पर्सन आपको एहसास नहीं करा पा रहे हैं, बट इनकी एनर्जी है एज अ लाइफ पार्टनर, आप इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। भले ये पर्सन इस सिचुएशन में किसी और रिश्ते को अहमियत दे रहे हैं, लाइक अपने father, mother, family, responsibility definitely, but as a life partner या एज अ लवर आप इस पर्सन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। सिर्फ आप हो इस पर्सन के लाइफ में, आपकी बहुत अहमियत है इस पर्सन की लाइफ में। भले ये पर्सन आपको नहीं बता पा रहे हैं, जता नहीं पा रहे हैं, या प्रपोज नहीं किया इन्होंने, जल्दी कर सकते हैं, या कमिटमेंट, मुझे कुछ सॉलिड ऑफर आपको प्रोवाइड करते हुए दिखाई दे रहे हैं डेफिनेटली, ठीक है। ये पर्सन ना, इनकी एनर्जी ऐसा नहीं है कि बस घूमना फिरना, चैट्स करना, बातें करना, नहीं, ये ना करके दिखाएंगे आपको। मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन ना करके दिखाने वालों में से हैं, ये पर्सन ना करके दिखाने वालों में से हैं, ठीक है। सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करना नहीं। जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो ना, मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है, ऐसा हो सकता है कम बातचीत करते हैं या ज़्यादा भी बातचीत नहीं हो रही है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपको करके दिखाएंगे, ठीक है, कि आपके लिए क्या है, कितना प्यार करते हैं आपसे, ये आपको करके दिखाएंगे, ना कि बड़ी बड़ी बातें करेंगे। मुझे यही लग रहा है इनकी एनर्जी देखकर, ठीक है। और आपकी साइड से ना ये पर्सन कन्फ्यूज़ है, जानना चाहते हैं कि आप एक्चुअल में क्या चाहते हो, आपकी फीलिंग्स को जानना चाहते हैं। यस, एक्शन से पहले आपकी फीलिंग्स जानना चाहेंगे पर्सन, तो क्लियर केस है, ठीक है। आप किसी तरह से हिंट दे सकते हो कि आप इनको पसंद करते हो, क्योंकि ये जानना चाहते हैं कि आप इनको पसंद करते हो कि नहीं, लाइक करते हो कि नहीं, प्यार करते हो कि नहीं। और जैसे इस पर्सन को पता चलता है कि आप इनमें इंटरेस्टेड हो, इनसे प्यार करते हो, डेफिनेटली ये पर्सन आपकी ओर स्टेप लेंगे, ठीक है। ये मुझे थोड़ा सा डिले होते हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपकी एनर्जी भी देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे आप दोनों ओपन होंगे, ठीक है, या इनको पता चलेगी कि आप आप इनमें इंटरेस्टेड हो, ठीक है, तब जाकर ये पर्सन स्टेप लेंगे या एक्शन लेंगे, ठीक है। तो ये मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी मिली है। आई होप आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी मिली होगी। अगर आपको क्लैरिटी मिली होगी, आपको पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys, take care. Signs बता देती हूँ, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस और Aries, Leo, Sagittarius. Private reading book करना हो तो दिए गए नंबर पर आपको मुझे व्हाट्सएप में मैसेज करना है, कॉल अलाउ नहीं है। तो चलिए बाय।